गांव के सबसे मीठे केले और रसीले आम मोहन के पेड़ के होते थे।
फसल बहुत अच्छी हुई है बसंती। इस बार इन्हें विजयनगर के बड़े बाजार में बेचकर हमें खूब मुनाफा होगा।
क्या मजेदार खुशबू है। 2 किलो दे दो।
एक दर्जन केले मेरे।
मुझे 2 दर्जन देना। पहले मेरी बारी।
किसी ने 1 किलो आम लिए तो किसी ने 2 और किसी ने केले। <laughs> हाँ, ये क्या? लेकिन तभी एक ऐसी खुशबू आई कि मोहन भी खुद को रोक ही नहीं पाया।
ये मेरा है।
क्या है भाई इसमें?
पायसम।
खाने की चीज है, थोड़ा सा मुझे दोगे?
तुम्हें दूंगा तो मैं क्या खाऊंगा?
6 केले और आम के बदले में मोहन ने आदमी से पायसम ले लिया।
और है?
और चाहिए तो खुद बनाओ ना घर पे।
कैसे बनाते हैं? हाँ, हाँ, हाँ।
तो बहुत सारे केले और आमों के बदले में आदमी ने मोहन को पायसम बनाने की रेसिपी बता दी।
बसंती, बसंती, अरे बसंती सुनो तो।
हाँ? हाँ?
बहुत खुश हो? बहुत मुनाफा हुआ क्या?
मुनाफा छोड़, आज एक ऐसी चीज खाकर आया हूं कि मन प्रसन्न, तबीयत खुश और आत्मा गड़बड़ हो गई। रुको, तुम्हें दिखाता हूं। ये डाली शक्कर, ये डाला घी,
हाँ?
ये डाले काजू और किशमिश, और बन गया पायसम।
ये बर्तन तो खाली है,
लेकिन मेरा दिमाग खाली नहीं बसंती। देख, मैं बनाने का सब सामान ले आया, बस तू अब फटाफट बना।
लेकिन लकड़ी नहीं है।
अभी लाता हूं।
भालू बचाओ! ये भालू कहां से आ गया? मुझसे गलती हो गई, बचाओ। आज नहीं भालू जी, आज मुझे खाना है।
तुम मुझे खाओगे?
नहीं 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 भालू जी, मैं तो पायसम के बारे में बात कर रहा था। मेरी ही गलती है ना, मैं पायसम खाने का सोचता और ना जंगल में लकड़ियां लेने आता और ना फिसल कर गिरता, ना तो वो लकड़ी आपको लगती। लगता है मेरा पायसम खाने का सपना सपना ही रह जाएगा। <laughs>
पायसम? ये पायसम क्या होता है?
पायसम? पायसम का स्वाद, आहा, वाह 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 वाह, पायसम की खुशबू। पायसम नहीं खाया तो क्या खाया?
ये बोलने वाला भालू भी ठहरा खाने का शौकीन।
पायसम मुझे भी खाना है, मुझे खिलाओगे ना?
लेकिन उसके लिए और लकड़ियां लगेगी।
तुम पायसम पर ध्यान दो। 100, 500 जितनी कहोगे लकड़ियां लाकर दूंगा।
अब बस 500 काफी होंगी, इतनी लकड़ियां तो महीने भर चलेंगी।
तो तय रहा।
क्या भालू? लोग अपने दोस्तों रिश्तेदारों को निमंत्रण देते हैं, तुम भालू को दे आए?
हो हो हो, बेचारी बसंती क्या करती, जुट गई अतिथि के लिए पायसम बनाने में। हाँ,
वाह,
पायसम तैयार था, बस अब अतिथि का इंतजार था।
खुशबू तो यहां तक आ रही है, रहा नहीं जा रहा। क्यों ना हम थोड़ा चखकर देख लें।
हाँ हाँ, थोड़ा सा ही चखेंगे।
ढक्कन खोलते ही सूखे मेवे के साथ मिलकर केसर की वो खुशबू उड़ी कि फिर तो दोनों के लिए रुकना मुश्किल हो गया। चम्मच छूटी, कटोरी आई, वो गई तो प्लेट, और फिर तो पायसम का बर्तन था, और वो दोनों खाते ही जा रहे थे, खाते ही जा रहे थे। <laughs>
हाँ, अरे हमने तो पूरा पायसम खा लिया, अब क्या करें?
भालू क्या ही जान पाएगा पायसम का स्वाद। ये सोचकर उन्होंने दूध में पानी मिलाकर बचे हुए मुट्ठी भर चावल मिला दिए। अब वो जो भी था बनकर तैयार था। दोनों को लगा जब वो घर पर होंगे ही नहीं तो भालू को ये अच्छा लगे या बुरा, वो उनका क्या बिगाड़ पाएगा।
पायसम।
पायसम के लालच में भालू बेचारा भूखा आया था। आते ही वो लगा पायसम खाने,
हाँ।
लेकिन पानी की तरह एकदम पतला और मुट्ठी भर चावल से बिना ड्राई फ्रूट के बना पायसम उसे कितना अच्छा लगता।
बच के कहां जाओगे? नहीं छोड़ूंगा। पायसम के नाम पे इतनी तारीफ करके ये क्या खिला दिया मुझे? एक बार हाथ लग गए तो छोड़ूंगा नहीं।
हाँ, हाँ, हमारा घर।
हमारा घर।
चंदू के पिता ने उसके लिए विरासत में ढेर सारी जमीन जायदाद छोड़ी थी, पर उसको उनकी कोई कदर नहीं थी, क्योंकि उसने कहीं से सुना था कि एक जादुई औषधि है। तो वो दिन रात उसी औषधि को बनाने के चक्कर में लगा रहता था। इसका फायदा उठाकर गांव वालों ने उसकी सारी जायदाद हड़प ली थी।
ये जड़ी बूटी काम तो करेगा ना?
हाँ हाँ, 100% काम करेगी।
ये लो सिक्के।
इस बात से उसकी पत्नी रमा बहुत चिंतित थी।
अयो माँ,
अयो, सारा जमीन तो बेच दिया, अब जो छोटा सा जमीन पड़ा है उस पर तो ध्यान दो, वरना वो भी हाथ से निकल जाएगी।
सिर्फ एक बार वो सोने बनाने वाला औषधि मैं बना लूं, फिर धन ही धन होगा और सुख ही सुख।
अयो, पता नहीं कौन सा औषधि का भूत सवारी इन पर।
भिक्षाम देहि, भिक्षाम देहि।
प्रणाम महाराज। आइए महाराज, आइए, विराजिए।
पुत्र, मैं तुम्हारी सेवा से अति प्रसन्न हूं।
क्या सचमुच महाराज? फिर तो हमारा जिंदगी सफल हो गया। बस जाने से पहले एक बात बता दीजिए, मैंने एक जादुई औषधि के बारे में सुना है जो किसी भी चीज को सोने में बदल देता है, क्या ये सच है?
बिल्कुल सत्य है। जब मैं हिमालय में तपस्या कर रहा था तब मैंने उस जादुई औषधि को बनाने की विधि भी सीखी थी।
क्या? मिल गया, मिल गया, मेरे को मालूम था महाराज। अब जल्दी से मेरे को वो औषधि बनाने का तरीका बता दीजिए।
<laughs> इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी।
अरे इतना साल से मेहनत ही तो कर रहा हूँ, आप बस तरीका बताइए, मैं कर लूंगा।
तो फिर ध्यान से सुनो, तुम्हें एक केले का पेड़ लगाना होगा और उसको रोज पानी देना होगा।
बस? अरे ये तो बहुत आसान काम है।
पहले पूरी बात तो सुन लो। जब वो पेड़ बड़े हो जाएं तो ठंड के मौसम में उनके पत्तों में ओस जमा होगी। तुम्हें उन ओस को इन शीशियों में जमा करना होगा।
शीशी में ओस, वो भी पेड़ लगाकर? अरे महाराज, कोई आसान तरीका बताइए।
आसान तरीका? फिर तुम्हारे बस की बात नहीं।
अरे रुक जाओ महाराज, रुक जाओ, आप बस उपाय बता दो, मैं पूरा जी जान लगा दूंगा उसको बनाने में।
तो सुनो, जब तुम्हारे पास ओस से भरी ऐसी 5 शीशी जमा हो जाएंगी तब उन्हें लेकर मेरे पास आना। मैं उन्हें अपनी मंत्र शक्ति से जादुई औषधि में बदल दूंगा। फिर उस औषधि की एक बूंद किसी भी चीज को सोने में बदल देगी।
ठंडी का मौसम तो साल में बस कुछ महीने ही रहते हैं, ऐसे में 5 शीशी जमा करने में तो मेरी जान चली जाएगी और कई साल निकल जाएंगे, मगर कोई रास्ता भी तो नहीं है।
चंदू पूरे खेत को साफ करके उसमें ढेर सारे केले के पेड़ लगाता है।
और दिन रात उनकी देखभाल अच्छे से करता है, चाहे आंधी आए या तूफान। और आखिर में उसकी मेहनत रंग लाती है और पेड़ों में ढेर सारे केले लगते हैं।
अय्या, आपका मेहनत का फल देखो कितना सारा है।
अब घर में चारों तरफ सोना ही सोना होगा।
सोना? पर केले से सोने का क्या लेना देना?
केला? अरे बेवकूफ, मैं केले का नहीं, केले के पत्तों में जमा ओस की बात कर रहा हूँ। इससे ही तो वो सोना बनाने वाली औषधि बनेगी, ऐसा वो साधु महाराज ने कहा है।
अय्या, ये सब तुमने केले के लिए नहीं, ओस के लिए किया।
हाँ?
अब तुमको जा करना है करो, पहले मेरे को ये केले ला कर दो ताकि मैं बाजार में जाकर बेच सकूं।
अरे ओस, तुम्हारे चक्कर में नुकसान हो गया। अब पहले मेरे को ओस जमा करने दो। बस एक शीशी, ऐसे ही 5 शीशी जमा करने में मेरे को कई साल लग जाएंगे।
तुम तो जमा करते रहो ओस, मैं चली केले बेचने।
चंदू हर साल केले के पेड़ लगाता और उनसे ऊस जमा करता था। इधर रमा पेड़ में लगे केलों को बाजार में बेच आया करती। देखते देखते 5 साल बीत गए और आखिरकार चंदू ने 5 बोतलें ओस जमा कर लिए।
अरे वाह, मैंने कर दिया, आखिर मैंने कर दिखाया। महाराज देखिए देखिए, ये रहे पूरे 5 शीशी ओस। अब जल्दी से अपने मंत्र से इसको जादुई औषधि बना दीजिए महाराज। <laughs> चलो अभी जल्दी से सोने की थाली बन जा। <laughs> और डालता हूँ। हाँ, ये वो क्यों नहीं रहा? सोने का पत्ता बन जा। ये भी नहीं हुआ।
ये भी नहीं। ये काम क्यों नहीं कर रहा है जी?
क्योंकि ऐसी कोई औषधि होती ही नहीं।
क्या? ये तो धोखा है महाराज, आपने हमारे 5 साल बर्बाद कर दिए। अरे रमा, तुम यहाँ और ये क्या है?
देख,
इतने सारे सोने के सिक्के?
यही वो सोना है जिसके लिए पिछले 5 सालों से तुम लगातार मेहनत कर रहे थे।
मतलब?
मतलब जब तुम खेती करके केले के पेड़ उगा रहे थे, रमा उनमें लगे केलों को बाजार में बेच आया करती थी और धीरे धीरे उसी से इसने इतने सिक्के जमा कर लिए। यही तो है तुम्हारा वो सोना, और ये किसी औषधि से नहीं, तुम्हारे परिश्रम से जमा हुए हैं।
पर यह बात आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताई?
अगर पहले बता देता तो तुम ये सब करते ही नहीं।
<laughs> हमें क्षमा कर दीजिए महाराज, हमारी समझ में आ गया कि मेहनत ही असली जादुई औषधि है।
उस दिन के बाद चंदू खूब मेहनत करता और बिना समझे बूझे किसी की बात पर भी भरोसा नहीं करता था। विजयनगर में भास्कर नाम का एक व्यापारी अपने व्यापार के लिए आया करता था, लेकिन इस बार उसकी गाड़ी में फलों, अनाजों और दूसरे सामानों के साथ कुछ और भी था, और वो था उसका गोल मटोल बेटा भानु वर्मा।
भानु, यहाँ से देखो बेटा, तुम्हें तो विजयनगर देखना था ना?
कहाँ है, कहाँ है?
हाँ?
कितना सुंदर नगर है बाबा।
क्यों, कैसे हो काका?
बहुत बढ़िया भास्कर बेटा।
बेटे, ये उपहार चिरौंजी काका को दे दो, जाओ।
ठीक है काका। काका, ये क्या? भूत भूत भूत, बचाओ बचाओ!
अरे मैं तो बताना ही भूल गई, भास्कर का दोस्त चिरौंजी रुई, कपास और ऊन का व्यापारी था।
<laughs>
चिरौंजी काका, ये
अरे इस बार तो मेरे छोटे व्यापारी मित्र भी आए हैं।
भानु बेटा, ये एक सिक्का लो और बाजार घूम कर आओ।
हाँ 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 हाँ
तब तक हम एक जरूरी काम करके आते हैं।
हाँ ठीक है बाबा।
खूंटे से बंधे बछड़े को खुला मैदान मिलने पर जो आनंद आता है, वही इस समय भानु वर्मा को विजयनगर का बाजार घूमने में आ रहा था। रंग बिरंगी दुकानें थीं, कहीं खेल तो कहीं करतब।
हाँ हाँ खुशबू, जलेबी,
एक सिक्के का चार, लूट मची है लूट, ले जाओ ले जाओ।
हाँ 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 हाँ। एक सिक्के का 4, हमारे यहाँ तो 6 मिलते हैं।
तो तुम्हारे यहाँ से ले जाओ।
अरे ले जाओ एक सिक्के का एक, इससे सस्ता फल और कहीं नहीं मिलेगा।
एक सिक्के में इतना बड़ा फल?
ये कटहल है बेटा, बुजुर्गों से सीखी है, गुड़ और मिश्री भी इसके आगे फीकी है। चख कर तो देख लो।
ये लीजिए एक सिक्का। लेकिन इसमें तो कांटे हैं।
छिलका है, इसे काट कर अंदर से खाना।
अच्छा।
हाँ।
व्यापारी पिता का व्यापारी बेटा हूँ, एक सिक्के में इतना बड़ा फल ले आया, बाबा तो खुश हो जाएंगे। वाह। अरे कांटे! नहीं नहीं नहीं, गिर जाएगा गिर जाएगा। क्या करूँ क्या करूँ? वाह, गुड़ और मिश्री तो क्या, इसके आगे तो शहद भी फीका है। ये मीठा तो है लेकिन चिपचिपा भी है। अरे निकल निकल निकल। अरे ये तो कपड़ों को भी चिपक रहा है।
ये क्या हो गया? बाबा तो आते होंगे, अब क्या करूं? गरम पानी।
भानु वर्मा,
अरे पिताजी ने मुझे इस हालत में देख लिया तो बहुत गुस्सा करेंगे।
ओ भानु वर्मा, लगता है विजयनगर उसे भाग गया है।
जब तक हम राजमहल से लौट कर आएंगे तब तक वो भी आ जाएगा।
तो फिर चलो हाथ मुंह धोकर चलते हैं।
हाँ,
राजा जी इंतजार कर रहे होंगे।
चलो चलें।
दिन भर का थका हारा भानु वर्मा बैठते ही सो गया।
चुंगी, लगता है कोई नहीं है यहाँ।
चोर आए।
1 2 3 4, जितनी भेड़ उठा सकते हैं उतने उठा लेते हैं ना चुंगी।
मूंगी देख, कितनी गुलुली ताजी भेड़।
हाँ, 4 के बराबर एक है।
शोर किया तो लोग आएंगे, बाबा को भी बुलाएंगे। नहीं नहीं, चुप रहने में ही भलाई है।
चुंगी देख तो, अरे अंधेरे में भेड़ समझकर छोटा हाथी तो नहीं उठा लिया है। कमर टूट गई है इसके वजह से। अरे उठ जाओ।
मूंगी, लगता है भेड़ थक गई है। <laughs> देखना कितनी प्यार से सोई हुई है।
अच्छा,
ये छींकने वाली भेड़।
हाँ हाँ, मैं भेड़ नहीं, भानु वर्मा हूँ।
मूंगी, ये तो बोलने वाली भेड़ है।
ये भेड़ नहीं, भूत है भूत। मुझे डर लग रहा है।
मुझे भी।
हाँ, मैं भूत हूँ।
अब क्या करें?
अरे कहाँ भाग रहे हो? मुझसे नहीं मिलना।
अरे मिलकर तो जाओ।
अरे ये तो भानु वर्मा की आवाज है। भानु वर्मा, ये क्या हुलिया बनाया है?
पिताजी आप, मैंने कुछ नहीं किया, ये सब कपटी कटहल ने किया है।
<laughs> अगर हाथों में तेल लगाया होता तो कटहल नहीं चिपकता, लेकिन कोई बात नहीं, सीख तो मिली।
हाँ, इसमें क्या है बाबा?
बेटा, ये राजा विद्याधर जी ने उपहार दिया है।
हाँ, इसमें क्या है? यहाँ भी कपटी कटहल। मुझे और किसी मुसीबत में नहीं फंसना।
विजयनगर में उडांका नाम का एक व्यक्ति रहता था। तो हर व्यक्ति की कोई ना कोई पहचान होती है। वैसे ही उडांका की पहचान थी उसकी कंजूसी। वो इतना कंजूस था कि अपनी चप्पल भी हाथ में लेके चलता था।
मजा आ गया पाई पाई जोड़ के। क्या भव्य शादी थी, क्या स्वादिष्ट भोजन, क्या नारियल बर्फी। ओए होए होए, मैंने आज तक ऐसी बर्फी नहीं खाई, पाई पाई जोड़ के। <laughs>
तुमने ऐसी बर्फी नहीं खाई और मैंने तो तुम कंजूस से शादी करने के बाद बर्फी नहीं खाई। हाँ।
अरे भगवान, अगली दावत तो होने दो, दो तुम्हारे लिए भी रख लाऊंगा, मगर पता नहीं अगली दावत होगी कब।
अगली दावत क्या, अगर तुम नारियल लाओ तो मैं अभी बनाए देती हूँ, मगर तुम्हारे सामने नारियल लाने को कहा तो भैंस के आगे बीन बजाने जैसा है, क्योंकि पाई पाई जोड़ने के चक्कर में खुद तो पादुका हाथ में उठाए घूमते हो। कंजूसी के चक्कर में आटा दाल तो ठीक से लाते नहीं और खाना इन्हें नारियल की बर्फी है। हाँ।
अरे आटे दाल की बात और है, तुम बर्फी बनाती हो तो मैं अभी नारियल लेकर आता हूँ, पाई पाई जोड़ के।
हाँ हाँ, लाओ तो।
अभी लाया।
नारियल ले लो, नारियल, नारियल ले लो, नारियल।
भैया कितने के दिए?
हर एक नारियल मात्र 5 सिक्के के। हाँ।
5 सिक्के? 5 सिक्के तो केवल बोल पे लग जानी आती। अरे थोड़ा तो कम कर लो, पाई पाई जोड़ के।
पाई पाई जोड़कर इससे कम में चाहिए तो 10 कोस दूर जाओ, जहां ये नारियल 3 सिक्के में पा सकते हो। हाँ।
क्या 5 सिक्के का नारियल सिर्फ 3 सिक्के में?
हाँ।
अरे अपना पसीना क्यों बर्बाद करूं, कहीं ना कहीं काम आ ही जाएगा।
डंका दूसरे नारियल वाले के पास पहुंचता है, जहां उसका लालच और बढ़ जाता है।
3 सिक्के के नारियल अगर 2 सिक्कों में चाहिए तो 10 कोस आगे जाओ।
अरे पैसे बचाने के लिए तो मैं दुनिया के किसी भी कोने में जा सकता हूँ। कोई सवारी मिल जाती तो। वाह, मिल गई। मारना ही था तो थोड़ी तीव्रता से मारता, ताकि सीधा नारियल वाले के पास गिरता। सुनिए भाई साहब, मैं विजयनगर से चल कर आया हूँ।
तो मैं क्या तुम्हारे स्वागत में नारियल फोड़ूं?
संभव हो तो फोड़ लो, नारियल का पानी और छिलका तुम्हारा, बस नारियल मुझे दे देना पाई पाई जोड़ के। अच्छा, पूरा का पूरा नारियल एक सिक्के में मिलेगा क्या?
क्यों नहीं, अरे आप इतनी दूर से आए हैं तो ये लो नारियल।
हैं? ये क्या, मैंने नारियल बोला था, ये तो बस नारियल की खोपड़ी ही है।
इतने में तो नारियल की खोपड़ी ही मिलेगी। जाओ जाओ यहाँ से, भागो।
तुम्हें नारियल मुफ्त में मिल सकती है बंधु, बस तुम पैरों को पहिए की तरह 10 कोस आगे की तरफ दौड़ाओ और समुद्र किनारे से जितने चाहे तोड़ लो। हाँ।
अरे वाह! वाह, नारियल ही नारियल, मेरे नारियल। अरे निकल। अरे रे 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 रे, ये क्या हो रहा है? अरे बचाओ, कोई उतारो मुझे। अरे कोई है, कोई है, पाई पाई जोड़ के।
ये कैसे हुआ?
अरे कैसे और क्यों सब बताऊंगा, तुम बस नीचे उतारने में मेरी सहायता करो।
मैं कैसे सहायता कर सकता हूँ?
अरे इतना बड़ा हाथी साथ में है, मगर इतना सा दिमाग नहीं लगा सकते पाई पाई जोड़ के।
हाँ?
अपने हाथी पर खड़े होकर बस मेरे पैर को पकड़ो, मैं उतर जाऊंगा, ठीक है?
ओ हो हो, इसमें तो बहुत समय लगेगा और मैं तनिक शीघ्रता में हूँ। मगर हाँ, अगर तुम मुझे एक सिक्के के 100 सिक्के दे दो तो मैं।
100 सिक्के?
मैं पाई पाई बचाने के लिए यहाँ तक आ गया और तुम्हें मैं एक सिक्के के 100 सिक्के दे दूं।
अरे नहीं नहीं, कोई जबरदस्ती नहीं है, आप आराम से लटके लटके विचार कर लीजिए, मैं चलता हूँ।
अरे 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 रुको भाई, रुको भाई, मैं दूंगा, अवश्य दूंगा, तुम बस मुझे नीचे उतारो।
<laughs> चल मेरे अप्पू। हाँ शाबाश शाबाश। अरे पैर तो नीचे करो। अरे अप्पू कहाँ जा रहे हो? अप्पू, अरे कहाँ मैं तुम्हें निकालने आया था, मैं खुद ही फंस गया।
अब किसको बुलाऊं, यहाँ तो कोई दिख भी नहीं रहा है। मिल गया। बचाओ, बचाओ, इधर। यहाँ तुम ही हो जो नीचे उतारने में सहायता कर सकते हो।
हाँ हाँ, क्यों नहीं, बस इसके एक एक सिक्के के 1000 सिक्के लगेंगे।
क्या 1000 सिक्के? तुम्हें ज्ञात भी है कि पाई पाई जोड़कर 1000 सिक्कों के बदले में 1000 नारियल खरीद सकता हूँ।
हाँ हाँ, और मुझे ये भी ज्ञात है कि 1000 सिक्के नहीं देने पर तुम दोनों की हड्डियों के 1000 टुकड़े भी हो सकते हैं। मैं तो चला।
अच्छा अच्छा, ठीक है, मैं दूंगा। अरे इसे भी अभी ही करतब दिखाना था। अरे मेरे हाथ तो फिसल रहे हैं।
अरे मत छोड़ना, तुमने छोड़ा तो हम सब गिरेंगे।
अरे मेरा हाथ छूट गया। गए काम से मेरे सिक्के। अरे सुनती हो?
अब ये आपको क्या हो गया? और ये नारियल कितने का लिया?
1000 सिक्के का।
If you like this video, subscribe to our channel Murty Media.